Hello, welcome back with Anulekha kitchen recipe. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तोरई और Soyabean की बहुत ही डिलीशियस सब्ज़ी, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलते हैं हम इस रेसिपी की ओर। यहाँ पर मैंने लिया है दो तोरई, दो से तीन तोरई ले लीजिएगा और एक कटोरी मैंने यहाँ Soyabean भिगो के रख दिया है। एक से आधे घंटे और एक घंटे में ये भीग जाता है आराम से। अगर आपके पास टाइम ना हो तो आप इसे सोक करके गर्म पानी में भी सोक कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, इस पर मैंने एक चम्मच तेल डाला है और ये भीगी हुई Soyabean मैं इसमें डाल दूँगी और इसे हम कर लेंगे हल्का हल्का फ्राई। इसका फ्राई करने का मोटिव ये है कि इससे टेस्ट सब्जी में बहुत बढ़िया लगेगा। अगर आप फ्राई नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और डायरेक्ट भिगा कर आप डायरेक्ट ही सब्जी में इसे डाल सकते हैं। तो ये देखिए बढ़िया सा कलर चेंज हो गया, रेड रेड कलर हो चुका है Soyabean का। तो हम इसे एक प्लेट पे, अदर प्लेट पे निकाल के रख देते हैं। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप में। यहाँ पर उसी पैन पे मैंने दो चम्मच लगभग ऑयल ले लिया है और इस ऑयल में मैं डालूँगी जीरा पाउडर। जीरा भी आप ले सकते हैं, यहाँ पर मैंने जीरा पाउडर डाला है और एक बड़ी चॉप्ड की हुई प्याज मैंने डाली है, फाइन चॉप्ड किया है इस प्याज को। अब इसे हम बिल्कुल अच्छे से भूनेंगे और इसमें हम ऐड कर देते हैं हमारे लहसुन और अदरक का जो पेस्ट है मैंने रेडी करके रखा है मान दस्ताने में कूट के, उसे हम इसमें ऐड कर देंगे और इन्हें हम अच्छे से पकाएंगे जिससे कि इनका कच्चापन, प्याज का, लहसुन का और इन सब का कच्चापन निकल जाए। और एक हरी मिर्ची मैंने चॉप्ड करके इसमें डाल दी है। ये देखिए बढ़िया सा एक कलर आ गया है। ये देखिए, आप देखिए पूरी तरह से हमारा प्याज और लहसुन अदरक भुन चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे चार बारीक कटे हुए टमाटर। तो ये टमाटर ये बढ़िया सा देखिए, अब ये टमाटरों के साथ साथ मैं इसमें मिला दूंगी कुछ मसाले। मसाले हमें पांचों मसाले डालने हैं, धनिया, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और चिल्ली पाउडर माने हमारी लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूज़ किया है। और गरम मसाला और नमक डाल के स्वाद अनुसार हम पांचों मसालों को अपने क्वांटिटी और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लेंगे और अच्छे से हम इसे पका लेंगे। मिक्स करके हम इसे अच्छे से पका लेते हैं। अब इसमें मैं डाल दूँगी कटी हुई, जो बारीक कटी हुई मैंने तोरई रखी थी वो इसमें डाल दूँगी। तो ये देखिए बढ़िया सी तोरई मैंने काट ली थी बारीक धो धा के और इसे हम डाल देंगे सब्जी में और अच्छे से कर देंगे मिक्स। अब इस मिक्स होने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी फ्राई किया हुआ जो Soyabean हमने रखा था उसे हम डाल देंगे। इस स्टेज में आप बिना फ्राई किए हुए Soyabean को भी डाल सकते हैं, डायरेक्टली पानी में भिगोया हुआ Soyabean.
अब अब इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ी देर हम पहले इसे ढक के पाँच मिनट मसाले का कच्चापन हटा लेते हैं। दो से तीन मिनट में देखिए पूरे मसालों ने तेल छोड़ दिया है। तो बढ़िया सा एक कलर आ गया है जैसा कि आप देख रहे हैं और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। अब इसमें मैं थोड़ा सा चाट मसाला और पाव भाजी मसाला डाल रही हूँ, जिससे कि बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, कोई बात नहीं, हमने गरम मसाला ऑलरेडी ले चुका है। तो अब देखिए इसे अच्छे से मिक्स करके अब हम इसमें मिला देंगे हल्का सा पानी। पानी आपको जितना इसका ग्रेवी बनानी है उसके हिसाब से आप डालिएगा। तो यहाँ पर मैंने लगभग वन फोर्थ ग्लास ही पानी डाला है और हरी धनिया चॉप्ड करके डाल दी है और इसे मैं पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। तो ये देखिए बढ़िया सी हमारी सब्ज़ी हो गई है रेडी। ये देखिए बड़े सा कलर आ गया है। ग्रेवी मुझे और कम चाहिए तो आप इसे और सुखा सकते हैं पानी को। हरी धनिया काट के इसे गार्निश कर लीजिएगा और इसे हम चावल, चपाती, नान, पूड़ी किसी के भी साथ हम राइस के साथ और भी बढ़िया तरीके से ये बहुत बढ़िया टेस्ट देता है। तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कैसे लगा। तो मिलते हैं।